यह है मेरा खाना इसके अंदर है मूर्गी यह देखो गाइस यह एक मूर्गी और यह इसमें एक है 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 लो दोस्तों गूद मॉर्णिंग वेलकाम बेक चुमाई यूटूब चैनल असके फिर से और एक ने ब्लोग वीडियो में स्वागत है यह आज का मेरा पहला डेली ब्लोग वीडियो होने वला है आज से मेरा ब्लोग वीडियो स्टार्ट होगा आज से में पूरे एक साल देली डालूँगा मेरे लाइब में वीडियो क्या सेंजर दोता है तो आप लोगों दिखने को मिलेगा तो असा करता हूं मेरा डेली ब्लोग आप लोगों को अच्छा लएगा तो मैं अभी शोके हुआ हूं तो शोके उतने के बाद ऐसे मोबाल हाथ पे लिया और मैं आस स बुड़ा देली ब्लोक स्टार्ट करूंगा आज तैस 17 अगस्ट और मैं देली ब्लोक जारूँगा तो तेक्टे रहेगा मेरे दोस्तों बहुत ही मजाने वाला है मैं अभी नहादो कहता हूं तो मिलते हैं उसके बाद बाद तो गाइस में अभी नहादो के रिदी हो चुका ह और और चाइब और बिश्के आप नहीं खाते हो तो आपको मिलेगा चावल एक्राइस और जोवी सब्जी तो यहाँ पर है यह सूब आपका राइस और है इव क्या ही वह गरम गरम है यह अलुवराजी तो निकल के लेथ और उसके बात स्टार्ट करते हैं यह मेरा खाना खाना नहीं लिट कुछ आलो का सबजी और यह है जो ल्टो गाइस में खाना खा लटा हूं तो मिलते हैं मिलते हैं breakfast करने के बाद यह है आप उनका फिलेज इस्टाइल breakfast मिलते है breakfast के बाद तो कास्त मेरा खाना होचुका है कम्प्लीट तो अभी मैं आप लोगो वे अलगी सीस दिखने वाला क्योंकि आप लोगो ऐसा का भी दिखने को नहीं मिला होगा यह सिर्फ गाऊँ में देखने को मिलता है तो देखने रहिए हैं तो जब अब लोग मेरे पीछे यह दो देख रहे हैं ना इसके अंदर है मर्गी यह देखो गाईस और यह इसमें एक है जब आपका मुर्गी अंदा देने वाला हो जाता है तब उसको एंदा निकालने के लिए देने के लिए तो इसे में उसको हमारे जो गाओ होता है इस उसमें यह दिया जाता है इसे हमारे लोकेल लिंग्वेज में जाखा कहते हैं तो एसा आप लोगों सिर्फ गाओं में दिखने को मिलेगा और कहीं नहीं तो हमरे फिलेश में सब लगभग सभी लोग ऐसे ही करके देते हैं तो अभी मेरा थोड़ा सा और एक काम बाकी रहे गया थो मेरा धूरा था पहले का तो मैं एक फिशिंग ट्रेप बना रहा हूँ गाइस तो अभी मैं आज उसे कम्प्लिट करूंगा तो आप लोगों को भी दिखाऊंगा कम्प्लिट करके तो मिलते हैं यही है गाइस वो फिशिंग ट्रेप जो आप देख रहे हैं मैं ऐसे अभी बनाने वाला था लेकिन मेरा काम निकले हैं मुझे वहाँ पर जाना पड़ेगा तो इसे मैं बाद में बनाऊंगा त्रेक्टर रहिए